नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Universal Mystery में। आज फिर हम डर और मिस्ट्री के एक नए सफ़र पर चलेंगे, जहां कुछ अनदेखे सवालों के अनसुलझे जवाब होंगे। हम सब जानते हैं कि भारत देश मंदिरों का देश है। भारत में अनेकों प्रकार के अलग-अलग तरह के कई मंदिर बसे हुए हैं। इतने मंदिर है भारत देश में कि जिसे गिनना और जिसके बारे में जानना मुश्किल ही नहीं, असंभव है। भारत में बने हुए सारे के सारे मंदिर अपने अंदर अलग-अलग तरह के रहस्य लेके बैठे हुए हैं। इन रहस्यों के बारे में ना तो किसी विज्ञान के पास जवाब है, ना ही किसी इंसान के पास जवाब है। जितने ज़्यादा यहाँ के मंदिर है, उन मंदिरों में उतना ही ज़्यादा रहस्य भी है। इन्हीं रहस्यमय मंदिरों की लाइन में आज हम बात करने जा रहे हैं एक मंदिर की। यह मंदिर है नलखेड़ा की माँ बगलामुखी का। मध्य प्रदेश के उज्जैन से लगभग 102 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ आगर मालवा क्षेत्र में माँ बगलामुखी का मंदिर। इस मंदिर के बारे में यह मान्यता है कि इस मंदिर में आपके मन में जो भी मुराद हो, जिस भी तरह की इच्छा हो, अगर आप इस मंदिर में जाके मांगोगे तो वो केवल और केवल सात दिनों के अंदर पूरी हो जाएगी। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आपके मन में कोई भी इच्छा हो वो सात दिनों के अंदर पूरी हो जाएगी। यह मंदिर इतना ज़्यादा प्रख्यात है कि यहाँ हर साल नवरात्रों में लाखों लोगों की भीड़ लगती है और सात दिनों के अंदर जो मनोकामना पूरी होने की बात है, इस सच्चाई का आप इसी बात से पता लगा सकते हो कि इस प्रदेश में जब भी इलेक्शन होते तो इस प्रदेश का कोई छोटा नेता हो या बड़ा नेता हो, मुख्यमंत्री हो या एमएलए हो, इलेक्शन से पहले इस मंदिर में आके हवन जरूर कराते हैं। आपको पता चले गया होगा, इसी बात से आप समझ चुके होंगे कि ये मंदिर कितना ज़्यादा प्रख्यात है। इस मंदिर की स्थापना के बारे में दो बातें कही जाती है। एक बात तो यह कही जाती है कि यह मंदिर द्वापर युग में श्री कृष्ण भगवान ने पांडवों द्वारा बसवाया था। इस मंदिर के लिए कहा जाता है कि श्री कृष्ण भगवान ने महाभारत के युद्ध के पहले पांडवों से कहा था कि माँ बगलामुखी की तपस्या करो, और जब माँ बगलामुखी की तपस्या करी पांडवों ने तो माँ बगलामुखी ने उनको दर्शन दिए और उनसे वर मांगा। तो माँ बगलामुखी के वर का बोलने के बाद में पांडवों ने कहा कि हम महाभारत में युद्ध जीतना चाहते हैं। तो माँ बगलामुखी ने उन्हें कहा, युद्ध, तुम इस युद्ध को अवश्य जीतोगे। इसके बाद श्री कृष्ण भगवान ने कहा कि हे माँ बगलामुखी, आप इसी जगह पर हमेशा के लिए विराजमान हो जाइए और यहाँ जो भी व्यक्ति सच्चे मन से आपके पास आएगा उसकी मनोकामना को आप जल्द से जल्द पूरा कर देना। तब माँ बगलामुखी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि जो आज्ञा प्रभु, अब से मैं हमेशा के लिए यहाँ विराजमान हो जाऊंगी और जो भी भक्त मेरे पास अपने मन की मनोकामना लेकर आएगा उसे मैं सात दिनों के भीतर ही पूरा कर दूंगी। तब से इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहाँ आने वाले हर भक्तों की इच्छा सात दिनों में पूरी हो जाती है। और इस मंदिर के बारे में दूसरी कथा यह भी कही जाती है कि यह मंदिर अचानक से एक दिन इसमें से मूर्ति निकल के आ गई इस जमीन के अंदर से, और किसी को नहीं पता कि मूर्ति कहाँ से आई। फिर एक साधु संत जी ने इस यहाँ पर यह मंदिर बसवा दिया और इस मंदिर की शक्तियों के बारे में जब लोगों को पता चलने लगा तो ये मंदिर दिनों दिन प्रख्यात होने लगा। और आज ये बात है कि यहाँ दूर से हजारों किलोमीटर की दूरी से लोग अपने मन में श्रद्धा लेकर अपने मन की इच्छा पूरी करवाने के लिए इस मंदिर में आते हैं।
इस मंदिर में इच्छा पूरी कराने के लिए एक हवन कराना होता है। इस हवन की तैयारी आप इस मंदिर की वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करा के करा सकते हो। इसके लिए आपको एक दिन पहले रजिस्ट्रेशन कराना होता है। दूसरे दिन आपको हवन का समय दिया जाता है और उस समय आपको हवन आके करवाना पड़ता है और हवन करने के सात दिनों के अंदर अंदर ही आपके मन में जो भी इच्छा होती है वो पूरी हो जाती है। माँ बगलामुखी के इस मंदिर के बारे में ऐसी अनेकों अनेकों कथाएं हैं। माँ बगलामुखी तंत्र की देवी मानी जाती है। कहा जाता है कि तांत्रिकों की पूजा के लिए सर्वाधिक मान्यता जिस माता की है वो माँ बगलामुखी ही है। माँ बगलामुखी के युद्ध की माता भी कहा जाता है। कहा जाता है इस मंदिर में युद्ध में जाने से पहले या किसी भी राजतंत्र में लड़ने से पहले या किसी भी राज्य की प्राप्ति के लिए अगर यहाँ आके हवन कराया जाता है तो यहाँ हवन कराने वाले हर व्यक्ति को अपनी इच्छा पूरी होती है और युद्ध में हारने वाला व्यक्ति भी जीत जाता है। यहाँ आने वाले हर व्यक्ति की इच्छा पूरी होती है, चाहे वो व्यक्ति किसी भी धर्म और किसी भी समुदाय को क्यों ना हो। बस यहाँ श्रद्धा के साथ माँ बगलामुखी पे विश्वास करके आना पड़ता है। यह मंदिर इतनी ज़्यादा मान्यता प्राप्त है कि ये मंदिर जिस जगह पर बसा हुआ एक वो बहुत छोटा सा गाँव है, वहाँ रहने तक की ढंग से जगह नहीं है। फिर भी लोगों वहाँ से 40 किलोमीटर की दूरी पे बसा हुआ आगर आगर में रहते हैं और फिर वहाँ से माँ बगलामुखी के दर्शन के लिए जाते हैं। अगर आप माँ बगलामुखी के दर्शन के लिए बस से जाते हो तो वहाँ से रिटर्न आने की बस छः बजे की है। छः बजे बाद वहाँ से वापस आने की कोई बस नहीं है। उज्जैन से मालवा तक जाने का और मालवा से माँ बगलामुखी के मंदिर जाने तक का जो रास्ता है वो इतना ज़्यादा ख़राब है कि वहाँ आप ढंग से गाड़ी भी नहीं चला सकते हो। वो रास्ता बिल्कुल भी बना हुआ नहीं है। फिर भी हर साल लाखों की तादाद में वहाँ मंदिर में लोग जाते हैं। उस मंदिर की बनावट बहुत छोटी है, छोटा सा, छोटे से गांव में बना हुआ छोटा सा मंदिर है, तब भी वहाँ लाखों श्रद्धालु लोग जाते हैं और माँ बगलामुखी।